हलो बच्चों, वेलकम बैक इन माई यूटूब चैनल बच्चों, आज हम सीखेंगे एडिशन ओफ मिक्स्ट फ्रैक्शन मिक्स्ट रभिन का जोड यहाँ पर बच्चों मैं इस कोश्चन को दो तरीके से सॉल्ब करके दिखा हुआ एक है फस्ट मैथट और दूसरा है सेकिंड मैथट तो आपको जो मैथट पसंद आए उस मैथट से आप इसको सॉल्ब कीजिएगा ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं पहले फस्ट मैथट से इसको सॉल्ब करते हैं सबसे पहले इसको पढ़ते कैसे हैं उसको समझिएगा इसको हिंदी में बोलते हैं 2 सही 1 बटा 5 इसको इंगलेस में कैसे बोलते हैं 2 and 1 5th प्लस 3 and 1 5th Got it? तो चलिए आप solve करते हैं इसे तो बच्चों सबसे पहले क्या करेंगे यहाँ पे जो denominator में रिया है 5 उसकी multiply करेंगे 2 से कितना हो जाएगा 5 2 जा 10 अब यहाँ पर होगे 5 2 जा 10 अब 10 में add कर जाएगे 1 कितना हो जाएगा 11 तो हमें यहाँ पे क्या मिला 11 upon 5 ठीक है फिर लगाएंगे plus क्योंकि यहाँ पे plus लगा है अब इस पर आते हैं सेम बही procedure यहाँ पे करेंगे 5 3 जा 15 15 में 1 add करेंगे कितना हो जाएगा 16 16 upon 5 ठीक है अब देखीएगे यहाँ पर denominator denominator same है तो LCM लेनी की तो कोई जरूद है नहीं तो अब इसको add कर देंगे कितना जाएगा 6 and 1 7 1 and 1 2 और नीचे आजाएगा 5 ठीक है यह हो गया पर solve second method से इसी को करते हैं तो देखीए इसको किस तरीके से लिख सकते हैं 2 plus 1 upon 5 फिर क्या है plus प्लस लगा लेंगे इसको कैसे लिख सकते हैं 3 plus 1 upon 5 ठीक है लिखते हैं इसको 3 plus 1 upon 5 5 अब इसको solve कर लेते हैं 3 और 2 इसको एक ज़्यकर लिख लेंगे 3 plus 2 plus 1 upon 5 plus 1 upon 5 ठीक है 3 और 2 add करें कितना हो जाएगा 5 यहाँ पर दोनों के denominator same है तो इन दोनों fraction को हम add कर सकते हैं कितना हो जाएगा यह fraction add करने के बाद 2 upon 5 अब यहाँ पर देखिए नीचे कोई number नहीं लिखा है तो जहाँ पर denominator में कोई भी number नहीं लिखा होता है वहाँ पर बन होता है तो यहाँ पर बन लिख लिए अब बन और 5 का LCM कितना हैगा 5 ठीक है अब 5 को करेंगे 1 से divide तो हमें कितना कॉशेंट मिलेगा 5 और 5 की उपर multiply कर देंगे तो यह उपर हो जाएगा 25 ठीक है अब यहाँ पर आते हैं second fraction पे तो 5 बन जा 5 ठीक है 1 कॉशेंट मिला और बन की उपर multiply कर देंगे तो यह जाएगा 2 multiply by 1 तो इसको और आके solve करते है जो जाएगा 25 plus 2 upon 5 answer मिला हमे 27 upon 5 ठीक है यहां से 27 upon 5 मिला है और यहां से 27 upon 5 मिला ठीक है तो आप चाहूँ जो method आप उसनल लगे यह method आपको अगर easy लगे तो इससे कीजिएगा यह method आपको easy लगे तो इससे कीजिएगा ठीक है Thank you